Question number one, prove that root five is an irrational number. इसे प्रूव करने के लिए हम यहाँ पर Irrational नंबर का अपोजिट सपोज कर लेंगे रूट फाइव को। हम लिख लेंगे suppose that root five is a rational number. लेकिन आप सोच रहे होंगे कि क्यों हम इसके अपोजिट सपोज कर रहे हैं। देखिए, हमें तो प्रूव करना है कि ये रूट फाइव Irrational नंबर है, तो हम यदि ऐसा मान लें पहले कि चलिए हम मान लेते हैं कि यह इरेशनल नहीं है बल्कि यह Rational है। यदि Rational हम मान करके कुछ ऐसा रिजल्ट आ जाए हमें लास्ट में कि उससे ये पता चल जाए कि जो हमने माना है वो गलत माना था, तो फिर जब जो हमने माना था सपोज किया था वही गलत है, तो फिर पिछले वाला जो यहाँ पर जो रिजल्ट दिया हुआ है वो सही होना चाहिए। इसी मेथड को बोलते हैं कॉन्ट्रडिक्शन मेथड। ठीक है, तो वही हम कॉन्ट्रडिक्शन मेथड का यूज करेंगे। कॉन्ट्रडिक्ट का मतलब होता है अपोजिट रिजल्ट देना। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर यदि हमने रूट फाइव को Rational नंबर मान लिया तो हमें Rational नंबर के फॉर्म में रूट फाइव को लिखना होगा। It means we can write root five is equal to P upon Q. लेकिन हम जब पी अपन क्यू के फॉर्म में लिख रहे हैं तो यहाँ पर हम पी और क्यू को स्पेसिफाई करना चाहते हैं ताकि हमें जो रिजल्ट आए वो अच्छे से पता चले कि हाँ ये पी और क्यू है क्या। देखिए, पी और क्यू जो हम ले रहे हैं ऐसे नंबर्स ले रहे हैं जि-, जिनमें कॉमन फैक्टर वन है केवल। पी बाई क्यू का जो ये Rational नंबर है उसका स्टैंडर्ड फॉर्म लेना है। मैं स्टैंडर्ड फॉर्म की बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए कोई भी नंबर यूनिक नहीं होता, कोई भी Rational नंबर यूनिक नहीं होता, उसका कोई ना कोई एक इक्विवेलेंट फॉर्म होता ही है। बहुत सारे होते हैं, जैसे टू बाई थ्री है, यह एक ऐसा नंबर है जिसके बहुत सारे इक्विवेलेंट होंगे, जैसे कि फोर अपान सिक्स, फिर होगा इसमें सिक्स अपान नाइन, ऐसे ही आप निकालते रहेंगे। There are infinite number of equivalent to this. Okay, लेकिन यहाँ पर हमें पी बाई क्यू जो माने हैं, सपोज किए हैं, वो आपने इसको लिया है, इसको लिया है या इसको लिया है, किसको लिए हैं, क्योंकि एक ही नंबर होगा, उस नंबर के कई सारे फॉर्म होंगे, तो कौन से फॉर्म को हम यहाँ पर लिखे हैं यह हम स्पेसिफाई करना चाहते हैं, पूरा स्पेसिफिक होना चाहते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स इज अबाउट स्पेसिफिक। तो root five is equal to P upon Q हमने जब माना है तो हम यहाँ पे कहेंगे कि पी और क्यू में, तो हम यहाँ पे मान लेंगे P and Q have no common factor other than one, मतलब पी और क्यू में और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है वन के अलावा। जैसे यहाँ पे टू बाई थ्री में कॉमन फैक्टर क्या है, वन है, लेकिन यहाँ पे कॉमन फैक्टर क्या है, वन भी है, टू भी है। यहाँ पे कॉमन फैक्टर क्या है, वन है, थ्री है। तो हमने ऐसा माना है कि केवल कॉमन फैक्टर वन ही हो, जैसे टू बाई थ्री में, टू में और थ्री में जो कॉमन फैक्टर है वो केवल वन है। तो हमने ऐसा वाला Rational नंबर माना है root five is equal to. ठीक है, इतना यदि हम समझ गए तो अब समझने में आसानी हो जाएगी। देखिए अब हम ऐसे रिजल्ट पर आना चाहेंगे जहाँ पर ये पता चल जाए कि P और Q में केवल एक वन ही नहीं है काउंट फैक्टर, बल्कि कुछ और भी है। यदि हम एक दूसरा भी काउंट फैक्टर निकाल लें तो फिर तो ये रिजल्ट ही गलत हो जाएगा। तो यही हम करना चाहते हैं। तो हम देखते हैं कैसे करें। तो यहाँ पे जो हमें पहले से रिजल्ट मिल चुका है सपोज करने के कारण, इसी को यूज करके हम फाइंड करेंगे वो रिजल्ट। चलिए हम यहाँ पे करते हैं। तो हम यहाँ पर कर लेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो मिल जाएगा हमें root five Q is equal to P. Squaring on both sides, क्योंकि हम रूट हटा हटाना चाहते हैं यहाँ पर, तो ये हो जाएगा five Q square equal to P square. ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा ये जो फाइव क्यू स्क्वायर है यह फाइव का मल्टीपल है, क्योंकि five Q square equal to लिख सकते हैं हम फाइव इंटू क्यू स्क्वायर। तो कोई भी नंबर यदि फाइव की मल्टीपल होती है तो वह फाइव से एग्जैक्टली डिविजिबल होता है। तो इस नंबर को हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो क्यू स्क्वायर आ जाएगा, मतलब कि एग्जैक्टली डिविजिबल है ये। तो five square is divisible by five और ये फाइव स्क्वायर पी स्क्वायर के बराबर है। इसका मतलब कि पी स्क्वायर भी डिविजिबल होगा फाइव से। ठीक है, इसी बात को हम यहाँ पर लिखेंगे। तो since five divides five Q square, it implies five divides P square. ठीक है, ये हम जानते हैं कि फाइव जो है फाइव क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, करता है, इसीलिए फाइव भी डिवाइड करेगा पी स्क्वायर को। अब यहाँ पर एक बात है, फाइव यदि पी स्क्वायर को डिवाइड करता है, but five is prime, but five is a prime number, five जो है प्राइम है। देखिए यहाँ पर एक रिजल्ट है, एक थ्योरम है जो ये कहता है कि यदि कोई नंबर, यदि कोई नंबर किसी दूसरे के, किसी दूसरे नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो वह नंबर मतलब फाइव उस नंबर को भी डिवाइड करता है। मतलब ये कहने का है कि यदि फाइव पी स्क्वायर को डिवाइड करेगा तो फाइव पी को भी डिवाइड करेगा। जैसे यहाँ पर मैं एक एग्जांपल के रूप में दिखा दूँ आपको, जैसे कि फोर, फोर जो है, फोर को ले सकते हैं हम टू का स्क्वायर, राइट। तो फोर को टू यदि डिवाइड करता है, फोर को टू डिवाइड करता है मतलब कि टू स्क्वायर को टू डिवाइड करता है, तो टू को भी टू डिवाइड करेगा, क्योंकि टू से कट जाएगा यहाँ पर, यहाँ भी कटेगा, टू वन टू टू जब फोर, राइट। तो इसी बात को मतलब यहाँ पर लिखा गया है और यह आप प्रूफ पढ़ेंगे एक्चुअली बीएससी में, तो अभी यहाँ पर हम केवल इस रिजल्ट को यूज़ करेंगे एज सिंपल अंडरस्टैंडिंग के लिए। ठीक है, तो आप इसको याद कर लीजिएगा कि यदि कोई प्राइम नंबर किसी नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो वह प्राइम नंबर उस नंबर को भी डिवाइड करेगा। चलिए उसी बात को यहाँ लिखेंगे कि five divides P also, इतना ही लिखते हैं, 5 डिवाइड्स पी। It implies, ये बताइए कोई नंबर यदि किसी नंबर को डिवाइड करता है तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि 5 is a factor of, is a factor of P. जैसे कि हम, मैं यहाँ पर एग्जांपल के रूप में एक दिखाना चाहता हूँ। जैसे 12 है, 12 को 3 यदि डिवाइड करें हम 3 से तो डिवाइड कर देगा, 4 टाइम्स जाएगा, 0 आ जाएगा। तो 3 से 3 क्या है, 3 डिवाइड कर रहा है 12 को, तो हम ये कहना चाहते हैं कि 12 में 3 एक फैक्टर आएगा। तो हम देखते हैं फैक्टर्स क्या होंगे इसके, 2 into two into three into one, ये सारे फैक्टर्स होंगे, जिसमें से 3 क्या है, वन ऑफ द फैक्टर्स है इसका। तो वही तो हम यहाँ पे लिखे हैं, 5 डिवाइड्स पी, यदि 5 पी को डिवाइड करता है तो 5 is a factor of P. ठीक है, ये बात समझ गए आप, ओके। अब इसके आगे बढ़ते हैं। हमने एक फैक्टर तो पा लिया, किसका, पी का। हम चाहते हैं कि क्यू का भी फैक्टर 5 हो। ये बताइए 5 यदि फैक्टर है पी का, ये सारे फैक्टर्स होंगे, जिसमें से 3 क्या है, वन ऑफ द फैक्टर्स है इसका। तो वही तो हम यहाँ पे लिखे हैं, 5 डिवाइड्स पी, यदि 5 पी को डिवाइड करता है तो 5 is a factor of P. ठीक है, ये बात समझ गए आप, ओके। अब इसके आगे बढ़ते हैं। हमने एक फैक्टर तो पा लिया, किसका, पी का। हम चाहते हैं कि क्यू का भी फैक्टर 5 हो। ये बताइए 5 यदि फैक्टर है पी का तो हम आगे बढ़ना चाहते हैं। यदि 5 फैक्टर है पी का तो हम पी को लिख सकते हैं P is equal to multiple of 5, मतलब 5 इंटू समथिंग। देखिए 5 यदि फैक्टर है, जैसे 12 में देख रहे थे हम लोग, 2 इंटू टू इंटू थ्री, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा 3 क्या है, एक फैक्टर है ना इसका, 3 क्या है, एक फैक्टर है 12 का, तो हम 12 को ऐसा नहीं लिख सकते हैं 12 is equal to, uh, three के, है कि नहीं, थ्री के लिख सकते हैं ना। यहाँ जहाँ पे के क्या है, के है 4, इन दोनों का मल्टीपल है 4, तो हम 12 is equal to three into K लिख सकते हैं यदि 3 इसका फैक्टर है तो। वही बात हम यहाँ पे करेंगे, p is equal to five K लिख देंगे। अब ध्यान दीजिएगा इसकी जो वैल्यू है हम इसमें पुट करेंगे, इसको हम मान लेते हैं फर्स्ट, तो लिख लेते हैं वी गेट, तो यहाँ पर हम पुट करते हैं implies we will get 5q square is equal to 5k whole square। थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो मिलेगा हमें 5 और 25 के स्क्वायर। यहाँ पर फाइव वन जा फाइव और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो फाइनली मिल जाएगा हमें Q square equal to five K square. Okay, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो फाइव के स्क्वायर है यह फाइव से डिविजिबल है क्योंकि यह मल्टीपल ऑफ फाइव है, है कि नहीं, फाइव इंटू के स्क्वायर है यहाँ पर। तो यदि ये फाइव से डिविजिबल है तो क्यू स्क्वायर भी डिविजिबल होगा फाइव से। उसी बात को हम यहाँ पर लिखेंगे कि if five divides this number then five divides Q square also. तो सिंस, और जैसे कि हमने यहाँ पर रिजल्ट जो हमने यूज किया था कि five divides P square then five divides P, ठीक है, हम वही भी कर, वही चीज़ सेम करेंगे यहाँ पर। तो करेंगे हम यहाँ पर five divides P, Q, sorry divides Q. Okay, अब यदि फाइव क्यू को डिवाइड करता है, it implies five is a factor of, five is a factor, factor of Q. अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हमें दो रिजल्ट ऐसे ऐसे मिले हैं जो हमें अचंभित करेंगे। देखिए यहाँ पर ये जो रिजल्ट है और यहाँ पर जो रिजल्ट है, इन दोनों से आपको क्या पता चलता है कि five is a factor of P and Q, मतलब पी और क्यू जो यहाँ पर सपोज किए थे, जिसमें केवल कॉमन फैक्टर वन हमने सपोज किया था, हमने एक ऐसा रिजल्ट डिराइव कर लिया जिसमें पी और क्यू के एक और फैक्टर मिल गया, वह है फाइव, है कि नहीं। तो इन दोनों को थोड़ा सा हम नीचे लिख लेते हैं। इसके बाद हम लिखेंगे कि five is a factor of P and Q. तो यहाँ पर जो ये रिजल्ट मिला हमें इन दोनों से, यह कॉन्ट्रडिक्ट करता है, ये जो रिजल्ट है वो कॉन्ट्रडिक्ट करता है इस फैक्ट को जो हमने माना था यहाँ पर। तो वही लिख देंगे यहाँ पर। ओके, तो हमने यहाँ पर लिख दिया है कि it contradicts the fact that, ये जो हमने रिजल्ट पाया है यह कॉन्ट्रडिक्ट करता है कि P and Q have only one as a common factor. Contradict करने का मतलब ये जो जो जो, जो यहाँ पर स्टेटमेंट है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, इस स्टेटमेंट को कॉन्ट्रडिक्ट करता है ये वाला स्टेटमेंट। तो ये तो हमने माना था ऐसा, अब इसका अपोजिट मिल रहा है रिजल्ट। तो ये जो रिजल्ट आया है, जो ये रिजल्ट आया है, यह कुछ मानने से आया है। हमने पहले सपोज किया था कुछ, तो सपोज किया था हमने कि root five is a rational number, यह मानने की वजह से कि root five is a rational number, ये मानने की वजह से शुरू शुरू में स्टार्टिंग में हमें एक ऐसा एब्सर्ड रिजल्ट मिल गया कि five is a factor of P and Q, but हमने यहाँ पर देखा था कि five is not a factor of P and Q. ठीक है, केवल तो हमने वन माना था ना, लेकिन यहाँ पर तो एक और मिल गया। तो इसी बात को हम लिखेंगे, so Root five is not a rational number. Root five is not a rational number, okay. तो ये फिर है क्या? It implies we conclude that कोई भी नंबर यदि Rational नहीं है तो वह Irrational ही होगी, क्योंकि दो ही तरह के नंबर होते हैं रियल लाइन पर, एक होता है Rational, एक होता है Irrational। यदि हमने यहाँ पर दिखा दिया कि यह Rational नहीं है तो वह Irrational ही होना चाहिए, इसलिए रूट फाइव क्या होगा अब, Irrational होगा। तो एक बार थोड़ा सा हम लोग रिवाइज कर लेते हैं ताकि अच्छे से पता चल जाए कि क्या हम कर रहे थे यहाँ पर। ध्यान दीजिएगा, पहले पहले हमने सपोज कर लिया कि यह Rational नंबर है। यदि Rational नंबर होगा तो पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर लेंगे, तो P by P by Q लिख देंगे यहाँ पर। लेकिन हमने पी बाई क्यू जो लिया है उसमें ऐसा लिया है पी और क्यू जिसमें कॉमन फैक्टर वन के अलावा कोई नहीं है, ठीक है। अब हमने यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई किया और स्क्वायर किया, उसके बाद से हम यहाँ पर देख रहे हैं कि फाइव क्यू स्क्वायर फाइव से डिविजिबल है, तो five divides five Q square, therefore five will divide P square also, क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं। बट फाइव इज प्राइम, फाइव जो है प्राइम है, यदि प्राइम नंबर होगा तो प्राइम नंबर डिवाइड करता है square of a number, then that prime number will also divide that number, माने पी को डिवाइड करेगा, इसलिए फाइव डिवाइड्स पी आल्सो। तो इसका मतलब ये हुआ कि five is a factor of P, यदि फाइव डिवाइड करता है पी को तो five is a factor of P, तो हम फैक्टर यदि होगा पी का तो P is equal to five K लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया था उधर। फिर हम putting P is equal to five K, ये जो फाइव की वैल्यू है हम इसमें पुट करके क्यू, क्यू को प्रूव करेंगे कि क्यू को भी फाइव डिवाइड करता है। तो यहाँ पुट करके स्क्वायर कैंसिल किए, फिर Q square is equal to five K square मिल गया। अब ये फाइव के स्क्वायर डिविजिबल है फाइव से, मतलब five divides five K square, then five divides Q square also, क्योंकि ये इक्वल है। तो यहाँ पर five divides Q because five is a prime and therefore, तो so five is a factor of Q, यहाँ से मिल गया। तो ये दोनों, ये जो रेड में मैंने यहाँ पर किया है, ये दोनों रिजल्ट यहाँ पे हमें लाते हैं कि five is a factor of P and Q, five जो है पी और क्यू दोनों का फैक्टर है। तो ये जो रिजल्ट आया है यह कॉन्ट्रडिक्ट करता है, it contradicts the fact that P and Q have only one as a common factor. तो क्योंकि फाइव भी एक अनदर कॉमन फैक्टर आ गया तो वही कॉन्ट्रडिक्शन पैदा हो गई, क्योंकि पहले पहले तो हमने ये माना था बट अपोजिट में एक और मिल गया। तो इसका मतलब so root five is not a rational number, जो हमने शुरू में सपोज किया था, our supposition is also wrong. So what is then right, तो दिस इज राइट। देखिए क्वेश्चन नंबर वन जैसा ही क्वेश्चन नंबर टू है, तो आप क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर थ्री का प्रूफ करेंगे, ये थोड़ा सा अलग है तो ध्यान दीजिएगा। Prove that root six is an irrational number, तो यहाँ भी कॉन्ट्राडिक्शन मेथड का यूज करेंगे और सबसे पहले मान लेंगे कि root six is a rational number. यदि हमने Rational नंबर मान लिया रूट सिक्स को पहले, जो कि हमें प्रूव करना है Irrational नंबर, तो हम इसको लिख सकते हैं root six is equal to P upon Q. लेकिन पी अपान क्यू लिखेंगे तो हमें ऐसा पी और क्यू लेना होगा जिसमें कॉमन फैक्टर वन हो केवल, और वन के अलावा और कोई भी कॉमन फैक्टर पी और क्यू में ना हो। क्यों ऐसा ले रहे हैं? क्योंकि हम जानते हैं कि कोई भी नंबर जैसे वन बाई टू है, one by two uniquely express नहीं होता। जैसे कि वन बाई टू को हम लिख सकते हैं टू अपान फोर, इसी को लिख सकते हैं फिर थ्री अपान सिक्स। ये सारे क्या हैं? इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट Rational Numbers हैं। और इक्विवेलेंट Rational Numbers हैं तो यहाँ पर पी बाई क्यू जो मान रहे हैं हम, ऐसा पी बाई क्यू मान रहे हैं जो जिसमें कॉमन फैक्टर वन हो। जैसे कि वन बाई टू में क्या है कॉमन फैक्टर? वन है। वन में वन है, टू में वन है। यहाँ टू बाई फोर में कॉमन फैक्टर क्या है दोनों में, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में टू है, यहाँ पर थ्री है। तो इसीलिए हम यहाँ पर इस तरह के नंबर को मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म माने हैं पी, पी अपान क्यू, ठीक है। तो आपने मान लिया P and Q have no common factor other than one, ठीक है। पी और क्यू में कोई भी दूसरा कॉमन फैक्टर नहीं है वन के अलावा। चलिए अब हम इसको ऐसा रिजल्ट पाएँगे जिसमें हम ऐसा मिल जाएगा कि पी और क्यू में एक और कॉमन फैक्टर मिल जाएगा। यदि ऐसा मिल जाएगा तो ये डिस्प्रूव हो जाएगा, राइट। चलिए कैसे मिलेगा वही हमें ध्यान देना है। अब इक्वल टू यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, मिल जाएगा हमें root six Q equal to P. Squaring on both sides we will get six Q square equal to P square. अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ सिक्स क्यू स्क्वायर जो है टू से डिविजिबल है, है ना, तो ये टू से डिविजिबल होगा तो पी स्क्वायर भी टू से डिविजिबल होगा। तो इसी बात को हम यहाँ पर लिख लेंगे, it implies two divides six Q square, it implies two divides P square. देखिए टू डिवाइड करता है पी स्क्वायर को, but two is a prime number, तो इस, इसका मतलब ये है, यहाँ लिख सकते हैं कि बट टू is prime. तो यदि प्राइम नंबर किसी के स्क्वायर को डिवाइड करता है ना, तो समझ लीजिए कि वो प्राइम नंबर उस नंबर को भी डिवाइड करेगा। मतलब टू यदि पी स्क्वायर को डिवाइड करता है तो टू जो है पी को भी डिवाइड करेगा। ऐसा मतलब एक थ्योरम है जो आप प्रूव करेंगे बीएससी में पढ़ेंगे तो, ओके। तो अभी इसको केवल आप ऐसे मान लीजिए कि टू यदि डिवाइड करता है पी स्क्वायर को और टू प्राइम नंबर है, तो it implies two divides P also, two divides P. ये बताइए टू यदि पी को डिवाइड करता है, इसका मतलब two is a factor of P है कि नहीं? It implies two is a factor of Factor of P. Two divides P then two is a factor of P. इसको समझ लेते हैं कैसे। देखिए यहाँ पर मान लीजिए आपके पास है सिक्स, एक नंबर है सिक्स, अब इसको टू डिवाइड करता है, जैसे टू थ्री जा सिक्स करेंगे कट जाएगा, जीरो आ जाएगा, तो मतलब टू जो है सिक्स को डिवाइड करता है, तो सिक्स में टू फैक्टर होगा। कैसे? देखिए सिक्स इक्वल टू लिख सकते हैं two into three into one, तो यहाँ पे टू क्या है, फैक्टर नहीं है, तो वही तो यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ पहली बार इस रिजल्ट से टू डिवाइड्स पी, इससे निकल गया कि two is a factor of P. अब हम यहाँ इसके आगे बढ़ेंगे और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट पर पहुंचेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, अब टू जो है पी का फैक्टर है, इसका मतलब it implies हम लिख सकते हैं कि P is equal to two K, where K क्या है, के is some integer, मतलब टू जो है पी का फैक्टर है तो पी जो है टू का मल्टीपल होगा, इसीलिए P is equal to two K. अब ये जो P is equal to two K है इसको हम पुट कर देंगे इस यहाँ पर इस वाले इक्वेशन में, मिल जाएगा टू के स्क्वायर। अब क्या मिलेगा, six Q square is equal to यहाँ मिल जाएगा फोर के स्क्वायर। अब यहाँ से टू थ्री जा सिक्स एंड टू टू जा फोर हो जाएगा, तो मिल जाएगा हमें three Q square is equal to two K square. ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो टू है ये टू के स्क्वायर है, यह टू से डिविजिबल है क्योंकि टू मल्टीपल है यहाँ पर, तो टू के स्क्वायर यदि टू से डिविजिबल है तो थ्री की थ्री क्यू स्क्वायर भी टू से डिविजिबल होगा क्योंकि ये तो इक्वल है इसके। इसी बात को यहाँ पर लिखेंगे, it implies two divides two K square, it implies two divides three Q square, है कि नहीं? टू जो है थ्री क्यू स्क्वायर को भी डिवाइड करेगा यदि इक्वल है इसके, इसीलिए। अब यहाँ पर यहाँ से एक और बात मिल रही है कि two divides three Q square means either two divides three और टू डिवाइड्स क्यू स्क्वायर। तो यहाँ पर पहली पहला वाला रिजल्ट तो होगा ही नहीं पॉसिबल, क्योंकि टू जो है थ्री को डिवाइड करता ही नहीं है, हमें पता है। तो इसका मतलब कि दूसरा वाला रिजल्ट फॉलो होगा, टू डिवाइड्स क्यू स्क्वायर, तो two divides Q square is correct, two divides Q square is possible. यदि ये पॉसिबल है तो इसके आगे हम लिख लेंगे ओके, ये पॉसिबल है तो हम यहाँ पर लिख लेंगे it implies two divides q square, so two divides q also, क्योंकि two is prime, two divides q also. It implies two is a factor of q, two is a factor of q. अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो रिजल्ट मिला हमें ये two is a factor of q, and यहाँ पर जो रिजल्ट मिला था two is a factor of p. इन दोनों से हमें क्या कंक्लूजन मिलता है? इन दोनों से कंक्लूजन हमें ये मिलता है, तो यहाँ पर हम दे भी सकते हैं from this two we can write, uh, two is a, यहाँ पर कर सकते हैं so two is a factor of, factor of P and Q both. अब ये बताइए टू फैक्टर है पी और क्यू का, हमने ऐसा रिजल्ट डिराइव कर लिया, लेकिन ये जो two is a factor of P और क्यू, ये बात जो है कॉन्ट्रेडिक्ट कर देती है इस बात को जो हमने यहाँ पे माना था कि P and Q have no other common factor than one, no common factor other than one. तो पी और क्यू में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए वन के अलावा, लेकिन यहाँ पे टू एक एक्स्ट्रा कॉमन फैक्टर कैसे मिल गया, टू कॉमन फैक्टर कैसे मिल गया यहाँ पर? तो जब ऐसा मिल गया तो ये कॉन्ट्रेडिक्ट करता है इस फैक्ट को, किस फैक्ट को, इस फैक्ट को। तो इसका मतलब कि जो हमने स-, ये, ये गलत हो गया, फिर तो हमने जो सपोज किया था वही गलत है इसका मतलब। तो root six is a rational number, ये माना जो हमने था वही गलत है। जब ये गलत माना मैंने तो इसका अपोजिट वाला करेक्ट होगा। इसके अपोजिट क्या है कि root six is an irrational number, तो यही सही होगा। तो ठीक ऐसे आप इसको प्रूव कर सकते हैं। It contradicts the fact that P and Q have no other common factor than one, hence, hence root six is not an irrational, not a, not a rational number, therefore root six is an irrational number, ऐसा लिख लेंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर ध्यान दीजिएगा, prove that one upon root eleven is an irrational number. सबसे पहले हम सपोज कर लेंगे कि one upon root eleven is a rational number. तो हमने सपोज कर लिया वन अपान रूट इलेवन एक Rational नंबर है। यदि Rational नंबर होगा तो पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिख लेंगे it implies one upon root eleven is equal to P upon Q, where लिख लिया जहाँ पे पी और क्यू क्या है, no, they have no common factor other than one. ठीक है, जैसे हम लोग पहले क्वेश्चंस में प्रूव कर रहे थे ठीक वैसे ही कर रहे हैं। ठीक है, तो अब बस इसको देखते जाइए कैसे कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, we will get स्क्वायरिंग कर लेंगे, इलेवन पी स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से देखिए ध्यान दीजिएगा, eleven p square divisible by eleven p square is divisible by q square. So यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इलेवन पी स्क्वायर जो है इलेवन से डिविजिबल है, तो क्यू स्क्वायर भी डिविजिबल होगा क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं। इसी बात को यहाँ पर लिख लेंगे सिंस, तो eleven divides q square also, but eleven is prime, eleven prime है, therefore eleven divides q also. ठीक है, ऐसा हमने पा लिया। उसके बाद आप जानते हैं क्या करना है। इलेवन यदि डिवाइड करता है क्यू को तो इसका मतलब कि eleven is a factor of q. अब ये हमने ऐसा रिजल्ट डिराइव कर लिया जिसका हम यूज करेंगे। यहाँ पर हम ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर इलेवन यदि फैक्टर है क्यू का तो we can write q as eleven into something k, where k is some integer. ठीक है, तो q is equal to eleven k लिखा जा सकता है और इसकी वैल्यू हम पुट करेंगे यहाँ पर इस वाले इक्वेशन में। This is first, हमें मिल जाएगा eleven k square is equal to eleven p square twenty one. Finally मिल जाएगा हमें eleven k square is equal to p square. अब यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि इलेवन के स्क्वायर डिविजिबल है इलेवन से, तो पी स्क्वायर भी डिविजिबल होगा इलेवन से क्योंकि दोनों इक्वल हैं। उसी को लिख लेंगे since eleven divides eleven k square, it implies eleven divides p square, but eleven is a prime. Eleven जो है प्राइम है, therefore eleven divides p also. यदि इलेवन पी को डिवाइड करता है it means eleven is a factor of p होगा, और यदि इलेवन पी का फैक्टर होगा तो हमें यहाँ पर एक रिजल्ट मिल गया दूसरा। अब ये फर्स्ट रिजल्ट और ये सेकेंड रिजल्ट, इन दोनों को देख देख करके हमें क्या मिल रहा है कि eleven is a factor of p and q. तो हमने पा लिया एक ऐसा रिजल्ट जो यहाँ पर लिख लेंगे, Eleven is a factor of P and Q, लेकिन हमने माना क्या था पहले, पहले हमने यहाँ पर ऐसा माना था कि पी और Q have no common factor other than one, but हमने यहाँ पर ऐसा रिजल्ट डिराइव कर लिया कि eleven is a factor of P and Q. तो इट कंट्राडिक्ट्स द फैक्ट, ये जो रिजल्ट आया है यह कंट्राडिक्ट करता है किस चीज़ को, इस फैक्ट को कि P and Q have no common factor other than one. यदि कंट्राडिक्ट करता है तो ये कंट्राडिक्शन एराइज कैसे हुआ, यह कंट्राडिक्शन एराइज हुआ यह सपोज करने के कारण, मतलब यह सपोज करने के कारण कि one upon root eleven is a rational number. जब ये, ये सपोज करने के कारण ये रिजल्ट आया है, एब्सर्ड रिजल्ट, तो इसका मतलब ये है कि जो हमने सपोज किया था वही रॉन्ग है। तो this is wrong, one upon root eleven is a rational number, ये सपोज करना रॉन्ग है। जब ये रॉन्ग है तो ट्रू क्या है, ट्रू है ये। इसी बात को आप लिख लीजिएगा नीचे, इसके नीचे आप लिख लेंगे, that will be your final answer. Okay, question number five, prove that root two is an irrational number, hence show that three minus root two is an irrational number. जो फर्स्ट पार्ट है इस पार्ट को आप क्वेश्चन नंबर वन के अनुसार कर सकते हैं, लेकिन जो सेकंड पार्ट है उसको, उसका प्रूफ यहाँ पर मैं दूंगा, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर three minus root two is an irrational number हमें प्रूव करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले suppose that three minus root two is an is a rational number. यदि ये Rational नंबर होगा तो इट इम्प्लाइज ये पी बाई क्यू के फॉर्म में इसको हम लिख सकते हैं, three minus root two will be equal to P upon Q. लेकिन एक बात ध्यान देनी है यहाँ पर कि इसको हम यदि पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखते हैं तो पी बाई क्यू में कोई भी common factor other than one नहीं होना चाहिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पर, हम बस पी अपान क्यू के फॉर्म में इसको लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे या फिर रूट टू को हम अलग करते हैं, पी बाई क्यू और थ्री को एक साथ लिखते हैं, देखिए क्या मिलेगा, हमें मिल जाएगा कि three minus P upon Q is equal to root two. मैंने रूट टू को हमने ट्रांसपोज कर दिया राइट साइड में तो प्लस में हो गया, और पी बाई क्यू को लेफ्ट साइड में ले गए तो ऐसा हो गया। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो क्यू से मल्टीप्लाई करिए, ये हो जाएगा three Q minus P upon Q is equal to root two. अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो नंबर बन गया है, ये, ये जो नंबर बना है three Q minus P upon Q, यह एक Rational नंबर है।
क्योंकि q और p क्या है, इंटीजर्स हैं। तो किसी इंटीजर में, देखिए q क्या है, q एक इंटीजर है। यदि किसी इंटीजर में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें से माइनस कर देंगे दूसरा इंटीजर, कोई और इंटीजर, तो ये पूरा पूरा मिल करके ये बन जाएगा एक अनदर इंटीजर। तो this is an integer finally. Three q minus p is an integer and q is also an integer. It means this upon this, three q minus p upon q is a rational number. तो यह एक Rational नंबर है। एक Rational नंबर एक Irrational नंबर के बराबर कैसे हो सकता है? तो this result is not true. यहीं पर आप डायरेक्ट लिखेंगे कि this is not true. लिखोगे आप कि since root two is an irrational number and this number three, three q minus p upon q is rational. So how could an irrational number be equal to a rational number? That's why it is wrong. So an irrational number is not equal to a rational number. Therefore this result, ये जो रिजल्ट आया है यह आया है because we supposed that this number is a rational number. तो our, our supposition is wrong. So our supposition is wrong. तो राइट क्या है फिर? राइट यही है कि this is an irrational number. Question number six, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर prove that root three is an irrational number, hence show that two upon five root three is an irrational number.
ठीक है, जो।
तो एक्चुअली जो फर्स्ट पार्ट है कि रूट थ्री को Irrational नंबर प्रूव करना है, इस पार्ट को आप आसानी से कर सकते हैं क्योंकि मैंने बता दिया है क्वेश्चन नंबर वन को देख करके जैसे करते हैं ठीक वैसे ही करिएगा इसको। क्वेश्चन नंबर वन में रूट फाइव था तो यहाँ पर रूट थ्री दिया हुआ है, तो रूट जहाँ जहाँ फाइव वहाँ पे यूज हुआ है वहाँ वहाँ थ्री यूज कर लेंगे, तो बिल्कुल वैसे ही सेम टू सेम प्रूफ है, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। Hence show that two upon five root three is an irrational number. This part is new, let us prove this one. Okay, two upon five root three को हमें Irrational नंबर प्रूव करना है, तो जैसे हम पहले कर रहे थे जो स्ट्रेटजी थी कंट्राडिक्शन मेथड, ठीक वही यहाँ भी यूज करेंगे। तो हम पहले सपोज कर लेंगे, सपोज that कि two upon root five, two upon five root three is a rational number. यदि ये Rational नंबर के बराबर होगा तो पी बाई क्यू के बराबर कर लेंगे। It implies two upon five root three is equal to P upon Q. यदि पी अपान क्यू के बराबर होगा तो हम यहाँ पर देखिए ध्यान से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। ये रूट थ्री है यह न्यूमरेटर में है, ठीक है, तो क्यू से मल्टीप्लाई यदि करेंगे तो मिलेगा हमें two root three Q is equal to five P. और ध्यान दीजिएगा रूट थ्री को हम यहीं पर रहने देते हैं और केवल टू और क्यू को राइट साइड में ट्रांसपोज कर देंगे तो डिवाइड में चला जाएगा, तो लिख देंगे हम equal to root three is equal to यहाँ पे हो जाएगा five P upon two Q. अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ये है एक Irrational नंबर और यह मिल गया हमें एक Rational नंबर। पी क्या है, एक इंटीजर है, यहाँ पर पी एक इंटीजर है, क्यू भी एक इंटीजर है, तो फाइव इंटू पी भी एक इंटीजर होगा और टू इंटू क्यू भी एक इंटीजर होगा। Therefore this number is an is a rational number, <laughs> okay, and this is an irrational number. तो Irrational नंबर Rational नंबर के बराबर कैसे हो सकता है? तो दिस रिजल्ट इज रॉन्ग, और ये जो रिजल्ट है रॉन्ग आया है due to the supposition that two upon five root five root three is a rational number. इसका मतलब कि this supposition is wrong, we have supposed it wrongly, मतलब ये सही नहीं है। जब ये सही नहीं है तो क्या सही है? सही ये है two upon five root three is a is an irrational number, this is correct. Okay, question number eight. देखिए क्वेश्चन नंबर जो सेवन है एकदम सेम है क्वेश्चन नंबर फाइव के जैसा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में जैसे मैंने बताया आपको ठीक वैसे ही क्वेश्चन सेवन कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन एट को देखते हैं। क्वेश्चन एट में जो ये सारे first part, second part, third part, ये तीनों पार्ट जो हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के जैसे ही हैं, और ये क्वेश्चन सेवन जो है क्वेश्चन फाइव के जैसा है। तो बिल्कुल ही इन दोनों की हेल्प से आप यहाँ पर कर सकते हैं। बहुत आसान है ये, कुछ भी नहीं है इसमें। हाँ, यहाँ पर एक नया दे दिया है फोर्थ पार्ट, इसको हम इस पार्ट में करेंगे। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर प्रूव करना है कि ये इरेशनल है, हमें ये प्रूव करना है। तो इसके अपोजिट सपोज कर लेंगे जैसे हम करते आ रहे हैं। तो सपोज that, तो हमने सपोज कर लिया कि root two plus root five is a rational number, ठीक है, हमने Rational नंबर माना है। अब देखिएगा हमारा जो रिजल्ट आएगा कुछ ऐसा आ जाएगा जो कि एब्सर्ड होगा, एकदम मतलब कि रॉन्ग होगा पूरी तरह से, ये मानने की वजह से, ठीक है। तो देखिए कैसे होगा, यदि हमने इसको माना है कि एक Rational नंबर है तो हमें इसको p by Q के फॉर्म में इक्वेट करना होगा। तो root two plus root five must be equal to some number p upon Q, ठीक है, ये एक Rational नंबर है। अब यहाँ पर पी और क्यू के बीच में कोई फैक्टर कॉमन है कि नहीं है उसके बारे में डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर वो रिलेवेंट नहीं है उतना ज़्यादा। तो यहाँ पर सिंपली हम इसको अलग तरीके से करेंगे जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव में कर रहे थे। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक रूट को राइट साइड में ट्रांसपोज कर दीजिए। जैसे कि हम कर सकते हैं कि root two equal to P upon Q minus root five, ठीक है, किसी एक को कर सकते हैं, किसी को करेंगे तो वो करेक्ट होगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हम थोड़ा सॉल्व कर लेंगे, मिलेगा हमें root two equal to P minus root five Q upon Q, ऐसा मिलेगा, ठीक है। ऐसे मल्टीप्लाई करके माइनस करेंगे तो okay. Now squaring on both sides we will get two equal to, यहाँ मिलेगा स्क्वायर करेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्म लगाएंगे तो P square plus five Q minus two minus two P Q root five ऐसा मिलेगा, होल अपान क्यू स्क्वायर, ठीक है। तो हमने स्क्वायरिंग कर लिया यहाँ पर। अब ध्यान दीजिएगा, हमें बस ये रूट फाइव बचा है यहाँ पर, तो रूट फाइव को हम निकालेंगे, रूट फाइव की value in terms of all these. कैसे निकालेंगे, तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे फिर सॉल्व करेंगे तो होगा। यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ सॉल्व करते हैं तो मिलेगा हमें two Q square is equal to ये पूरा number P square plus five Q minus two P Q root five, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैंने स्क्वायर किया था तो फाइव क्यू स्क्वायर होगा यहाँ पर, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर इतना हो गया। हमें रूट फाइव की वैल्यू फाइंड करनी है, तो रूट फाइव की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम two P Q root five को लेफ्ट साइड में ट्रांसपोज कर देंगे, तो टू ये पॉजिटिव हो जाएगा, two P Q root five is equal to, और टू क्यू स्क्वायर को राइट साइड में ट्रांसपोज कर देंगे तो मिल जाएगा P, P square plus five Q square minus two Q square, okay. तो हमें क्या मिलेगा फिर फाइनली मिलेगा हमें two P, P Q root five is equal to, यहाँ सॉल्व कर लेते हैं तो मिलेगा P square plus three Q square, finally मिल जाएगा root five is equal to P square plus three Q square whole upon two P Q, okay. और यहाँ पर जो रिजल्ट मिला यह एक Rational नंबर है और रूट फाइव क्या है, Irrational नंबर है। तो एक Irrational नंबर Rational नंबर के बराबर कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता, Rational नंबर के बराबर बिल्कुल नहीं हो सकता। तो ये रिजल्ट जो आया है ये आया है because we suppose that root two plus root five is a rational number. तो ये जो हमारा सपोजिशन है वही रॉन्ग है, क्योंकि ये सपोज करने के कारण ही तो ये गलत रिजल्ट आया है। एक Irrational नंबर Rational नंबर कभी बराबर नहीं होता।
तो ये जब सपोज करने के कारण आया है तो ये सपोजिशन ही रॉन्ग है, तो इसका मतलब कि जब ये रॉन्ग है तो क्या सही है, तो इसका अपोजिट सही होगा। इसका मतलब कि root two plus root five is an irrational number. ऐसे आप लिख देंगे नीचे, बस आपका फाइनल आंसर, आपका फुल मार्क्स मिलेगा आपको। ओके, तो यहाँ तक यदि आप देख रहे हैं तो I am very thankful to you. और यदि आपको कोई भी डाउट है अभी भी तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, I will surely reply that. और किसी भी एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए then please comment. Okay, thank you so much for watching, bye.